क्लास नंबर वन कल हमने कराया था, दस हमने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपको कराया और बहुत से ऐसे स्टूडेंट कमेंट किए कि सर मेरा दस में से दस आया, मतलब कि दसों मुझे आता था। यह सुन करके बहुत ही अच्छा लगा। उसमें से ज़्यादातर स्टूडेंट जो थे 99% हमारे पुराने स्टूडेंट थे, वो बोले कि सर मुझे दसों में से दसों आ रहा है। तो बहुत ही अच्छी बात है। आप भी अगर नए हैं तो इसी प्रकार से दस के आगे अब ये ग्यारहवां लिखिएगा और ऐसे नोट्स बनाते चलिए ताकि आपको दोहराने में आसानी हो और आप एग्ज़ाम दे करके जब आएँ तो उस नोटबुक में से मिला सके कि क्या सर ने जो पढ़ाया था वो हमारे एग्ज़ाम में आया है कि नहीं आया है। ठीक है, उसके बाद आके आप कमेंट करेंगे कि हाँ सर जो आपने बताया था वही आया था। मैं उसी दिन के लिए और यही सुनने के लिए, यही कमेंट देखने के लिए आपके साथ मेहनत कर रहा हूँ। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज के दिन का ये one word substitution, the murder of one's own father. ये कल के डेट वाली जो कल हमने कराया था उसमें भी समझा दिया था, ऑप्शन में दिया हुआ था कि पिता की हत्या के लिए पैट्रीसाइड का प्रयोग हम लोग करते हैं, मतलब पैट्रीसाइड बोलते हैं। याद करने की जो ट्रिक हमने बताई थी, पापा हम लोग बोलते हैं ना, तो पी ए, पी ए का मतलब क्या हुआ? पापा, पापा की हत्या दैट इज पैट्रीसाइड। ह्यूमन की हत्या होमिसाइड। फ्रेट्रीसाइड कल हमने बताया था भाई की हत्या, पता है ना, याद है ना? अब देखिए जिनको नहीं याद था या थोड़ा बहुत भूल रहा था, याद हो गया, दोहरा दिया आज। मैट्रीसाइड हमने क्या बताया था, माता की हत्या, एम ए लिखा हुआ है, मैट्रीसाइड। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं कि one who is assured of the God future, मतलब कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके अंदर यह विश्वास है कि नहीं भगवान हैं, तो ऐसे लोगों को बोलते हैं ऑप्टिमिस्ट, यानी कि आशावादी। पॉजिटिव का मतलब आपको पता है स्टूडेंट क्या होता है, पॉजिटिव का मतलब सकारात्मक। पेसिमिस्ट का मतलब होता है निराशावादी, इसका ठीक उल्टा है। एंटोनिम में भी पूछ लेता है तो बता देंगे ऑप्टिमिस्ट का उल-, उल्टा जो है क्या हो जाएगा, पेसिमिस्टिक। क्लियर, ऑप्टिमिस्टिक का उल्टा पेसिमिस्टिक। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ लेते हैं। अगला है a person who talks too much. अब देखिए बहुत से ऐसे लोग होते हैं ना जो बहुत बोलते हैं, मतलब दिन भर कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं, आप उनके साथ रहेंगे तो पक जाएंगे, परेशान हो जाएंगे। तो ऐसे लोगों को बोलते हैं लोक्वासियस, मतलब कि हिंदी में बातूनी। अच्छा, लोक्वासियस का ही सिनोनिम है गैरुलस, ये भी समझ लीजिए। गैरुलस कहें या लोक्वासियस, देखिए ऑप्शन में या तो गैरुलस रहेगा या तो लोक्वासियस रहेगा, दोनों का मतलब होता है बातूनी यानी कि टॉकेटिव। टॉकेटिव भी ऑप्शन में हो सकता है। क्लियर। तो जो लोग बहुत ज़्यादा बात करते हैं, बहुत ज़्यादा बोलते हैं, उनको क्या बोलते हैं, लोक्वासियस या गैरुलस या कि फिर टॉकेटिव, तीनों का मतलब एक ही है और ऑप्शन में तीनों में से एक ही रहेगा। ठीक है, ट्रुएंट का मतलब होता है, ट्रुएंट का मतलब गैंगस्टर होता है, ऑप्शन डी सही कर लेते हैं पहले। ट्रैसिट का मतलब क्या होता है, ट्रैसिट का मतलब मौन या साइलेंट कह सकते हैं। क्लियर। और ट्रैक्टफुल का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है विनम्र। ठीक है, अगला जो दिया हुआ है यहाँ पर देखिए, one who fights for sake of money, जो पैसे के लिए लड़ाई करते हैं, पैसे इकट्ठा करने के लिए करते हैं, ऐसे लोग होते हैं लोभी टाइप के लोग, ठीक है, इनको मेर्सेनरी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्रिमिनल का मतलब आपको पता है? नहीं पता है? पता है। फैनेटिक का मतलब क्या होता है? फैनेटिक का मतलब होता है कट्टर, ठीक है, और गैरुलस का मतलब अभी हमने इसको समझाया, ठीक है, मतलब बातूनी लिख लेंगे, बातूनी लिख सकते हैं या टॉकेटिव लिख सकते हैं, लोक्वासियस लिख सकते हैं। क्रिमिनल का मतलब नहीं पता था, क्रिमिनल का मतलब अपराधी होता है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है animals which live on plants. देखिए बहुत से ऐसे जानवर होते हैं जो किस पे जीते हैं, किस पे निर्भर रहते हैं, पौधों पर रहते हैं, प्लांट्स पे रहते हैं, हरी भरी घासों पे रहते हैं, उनको बोलते हैं हर्बीवोरस। देखिए वोर शब्द कहीं पे भी आ जाए तो इसका मतलब खाने से होता है। तो हर्बी कैसे याद करेंगे, ह से हर, हर्बी और ह से हरा भरा। तो जो लोग हरा भरा क्या होता है, घास होता है, प्लांट्स होता है, जो लोग प्लांट्स पे निर्भर रहते हैं उनको हर्बीवोरस बोला जाता है, याद रहेगा। कैनिबल किसको बोलते हैं, नरभक्षी। ये लोग मैन ईटर होते हैं, आदमी को खाते हैं, कैनिबल। एक मूवी है गो गोवा गान, ठीक है, उसको देखिएगा समझ में आ जाएगा आपको, गो गोवा गान ये मूवी है, ठीक है। इसमें नरभक्षी टाइप के लोग होते हैं, आदमी को खाते हैं, आदमी का मांस खाते हैं। ओमनीवोरस, अच्छा ओमनी का मतलब मैंने बताया था कल के डेट में आपको, ओमनी का मतलब क्या बताया था मैंने, आल होता है, ठीक ना, कहीं भी ओमनी का आ जाए शब्द तो इसका मतलब होता है सभी, आल। तो ओमनीवोरस का मतलब जो सब कुछ खाते हैं, दैट इज सर्वाहारी। कार्नी का मतलब होता है, कार्नी का मतलब क्या होता है, फ्लेश यानी मांस, तो कार्निवोरस का मतलब मांसाहारी। कंफ्यूज नहीं होना है। हर्बीवोरस मतलब, हर्बीवोरस मतलब क्या हो गया, जो शाकाहारी हैं, जो हरे भरे पौधों पर, प्लांट्स पर निर्भर हैं। कैनिबल का मतलब नरभक्षी हो गया, ओमनीवोरस का मतलब सर्वाहारी जो सब कुछ खाते हैं, कार्निवोरस का मतलब होता है मांसाहारी जो मांस खाते हैं, ठीक। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, the act of practice of sleep walking. देखिए बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो नींद में चलने की जिनकी आदत होती है, ऐसे लोगों को बोलते हैं सोमनाम्बुलिस्ट। इसको कैसे याद करेंगे, देखिए सोमना शब्द कहीं पे भी आ जाए तो इसका मतलब होता है नींद। सोमना शब्द का मतलब क्या होता है, सोमना शब्द का मतलब होता है स्लीप, ठीक है। और एम्बुल शब्द कहीं पे भी आ जाए, देखिए एम्बुल शब्द, तो एम्बुल का मतलब होता है टू वॉक। एम्बुल का मतलब क्या होता है, वॉकिंग यानी कि चलना। एम्बुल शब्द से ही बना है एंबुलेंस। जो एंबुलेंस का मतलब क्या हुआ, एक ऐसा वाहन जो हमेशा चलता रहता है, क्लियर। उसमें ट्वेंटी फोर इंटू सेवन लिखा होता है, मतलब 24 घंटे सातों दिन वो चलता रहता है, अवेलेबल रहता है, क्लियर। तो सोमनाम्बुलिस्ट का मतलब जो नींद में चले, याद हो जाएगा। सोमना का मतलब नींद और एम्बुल का मतलब चलने वाला, नींद में चलने वाले को सोमनाम्बुलिस्ट कहते हैं, क्लियर। क्लीसे का मतलब क्या होता है सर, ऑप्शन नंबर सी में जो आपने लिख रखा है, इसका मतलब होता है ठप्पा। वो, वो कहते हैं ना मारी मोहर लगाई ठप्पा वाला ठप्पा। अच्छा सैनिटोरियम भी बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है जिसका मतलब होता है सेहत गाह या स्वास्थ्यालय कह सकते हैं। और इमोबाइल का मतलब होता है स्थिर। देखिए मोबाइल आप यूज करते हैं, लेकिन मोबाइल का मतलब क्या होता है? मोबाइल का मतलब होता है जो चीज़ चल, चलता रहे, मतलब स्थिर ना रहे। भाई कहीं भी फ़ोन लगा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। और इम शब्द कहीं पे जुड़ जाए, I am, जैसे पॉसिबल का मतलब संभव और I am जुड़ गया, इम्पॉसिबल मतलब असंभव। तो I am जुड़ जाता है तो उसका उल्टा हो जाता है, अपोजिट हो जाता है, ठीक है। तो इम्पॉसिबल का मतलब जो होता है, इमोबाइल का मतलब क्या होगा? स्थिर। नेक्स्ट की तरफ बढ़ लेते हैं स्टूडेंट। अगला है a person who is indifferent to pains or pleasure. देखिए बहुत से ऐसे लोग होते हैं ना जो दुख में भी समान रहते हैं और खुशी में भी समान रहते हैं, ठीक है। जैसे एम एस डी कहते हैं ना, कैप्टन कूल महेंद्र सिंह धोनी, अगर मैच जीते तो भी नॉर्मल रहते हैं और मैच हारे तो भी नॉर्मल रहते हैं। तो एक तो एग्जाम्पल हो गया, बट एग्जैक्ट एग्जाम्पल उनके पर नहीं सूट करेगा। लेकिन बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो उदासीन टाइप के होते हैं, मतलब कि उन्हें कुछ लोग होते हैं ना कि जैसे थोड़ा सा जीत हो गए तो मतलब बहुत ज़्यादा उसको सेलिब्रेट करते हैं, और हार गए तो इतना ज़्यादा दुखी होते हैं, लगता है कि मुझसे ज़्यादा दुख किसी के पास जीवन में है नहीं। तो ऐसे की बात नहीं कर रहे हैं। जो लोग दुख में, देखें इंडिफरेंट पेन्स, दर्द में और प्लेजर में, दोनों में समान रहते हैं, ऐसे लोगों को बोलते हैं स्टोइक। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। स्टोइक का मतलब उदासीन होता है। क्लियर। हर्मिट का मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है एकांतवासी, ऐसे लोग जिनको एकांत में रहना पसंद है। सेंट का मतलब होता है संत या कह सकते हैं ऋषि कह सकते हैं। वेटरन का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो काफ़ी अनुभवी हो, जैसे कोई चोर है, बहुत ही अनुभवी चोर है, तो उसको बोलेंगे वेटरन थीप। जैसे you are a veteran thief, मतलब तुम पक्का चोर हो। अच्छा, किसी से पूछ देंगे कि ये बताओ तुम पक्का चोर, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, तो उसके तोते उड़ जाएंगे। जो सीबीएसई वाले बोर्ड वाले बच्चे होंगे ना, आप पूछिएगा उनसे कि बेटा इधर आओ, किस स्कूल में पढ़ते हो, बताएगा मैं फलाने स्कूल में पढ़ता हूँ, आईसीएसई बोर्ड से पढ़ता हूँ। एक बार उससे पूछना आप कि तुम पक्का चोर हो, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, तो उसके पक्का तोते उड़ जाएंगे, ठीक ना। तो वेटरन थी बोलते हैं, मतलब किसी भी चीज़ में आपको पक्का बोलना है, मतलब अनुभवी दिखाना है तो वेटरन बोल देंगे, ठीक है। You are veteran thief, या आप मेरे पक्के दोस्त हो, इस टाइप के बोल सकते हैं, मतलब खास करके स्किल में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। पक्का दोस्त के लिए फास्ट फ्रेंड बोल सकते हैं। तो वेटरन हमने बोला किसके लिए, किसी अनुभवी चीज़ के लिए। और यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही था। आगे बढ़ लेते हैं। देखिए आपको थोड़ा सा बोरिंग भी लग सकता है कि सर आप इधर उधर की बातें ज़्यादा करते हैं, इसलिए ना कि ताकि आपको चीज़ें याद हो जाए, क्योंकि बुक में तो बहुत सारे पड़े हुए हैं, ठीक है ना। यहाँ पर हम याद करवाने के लिए आपको बुलाए हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप याद करेंगे, याद करवा देंगे, गारंटी है। आइए, वन who collects coin, ऐसे लोग होते हैं जो कॉइन्स कलेक्ट करते हैं, एक एक रुपया चिल्लर बटोरते रहते हैं। ऐसे लोगों को क्या कहते हैं, ऐसे लोगों को हम लोग क्या कहते हैं, चिल्लर बटोरते हैं, मतलब कॉइन्स बटोरते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं इसको हिंदी में मुद्रा शास्त्री बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं न्यूमिज्मेटिस्ट, ठीक है।
अच्छा, बाकी के जो ऑप्शन हैं वो भी समझ लीजिएगा। ऑप्शन बी सही है यहाँ पर। ऑप्शन नंबर सी में क्या दिया है, फिलास फिलाटलिस्ट, जिसका मतलब क्या होता है, डाक संग्रह, मतलब जैसे डाक टिकट वाले जो लोग कलेक्ट करते हैं। और ऑप्शन नंबर ए देख लीजिए क्या लिखा है, आर्कियोलॉजिस्ट लिखा हुआ। आर्कियोलॉजिस्ट का मतलब क्या होता है, पुरातत्ववेत्ता। और कौनसर का मतलब क्या होता है, कौनसर का मतलब विशेषज्ञ होता है। नेक्स्ट देखते हैं dear student, a system of government in which only one political party is allowed to function. एक ऐसा सिस्टम गवर्नमेंट का जिसमें सिर्फ एक ही पार्टी अलाउ है रूल करने के लिए, शासन करने के लिए, ठीक है। तो ऐसे को क्या बोलते हैं, ऐसे को बोलते हैं टोटालिटेरियनिज्म, ठीक है। बहुत ही कठिन ये english है, मतलब प्रोनाउंसिएशन इसका है। एक बार फिर से बोलेंगे, टोटालिटेरियनिज्म, निज्म, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका मतलब हिंदी में होगा ना कि सर्व सत्तावेद, मतलब कि सिर्फ एक का सत्ता चले इस प्रकार का ना। बाकी के ऑप्शन भी समझ लीजिएगा। ओलिग्रेसी का मतलब क्या होता है, ओलिग्राची भी इसको पढ़ते हैं, ओलिग्राची भी पढ़ सकते हैं। ओलिग्राची का मतलब कुलीन तंत्र होता है। डिक्टेटरशिप याद करिएगा, डिक्टेटरशिप के लिए आपका, आपको नाम याद होगा हिटलर का, मतलब तानाशाह जिसको बोलते हैं डिक्टेटरशिप। थियोक्रेसी देखिए, T H E O theo, T H E O theo शब्द कहीं पे भी आ जाए तो इसका मतलब गॉड से होता है, भगवान से होता है। थियोक्रेसी का मतलब होता है धर्मशास्त्र, जहां भगवान का राज चले। नेक्स्ट देखते हैं डियर स्टूडेंट, अगला है a body of a person appointed to hear evidence and give their verdict in trials. क्या मतलब हुआ सर? देखिए, एक ऐसा ग्रुप बनाना, एक ऐसा लोगों का ग्रुप बनाना जो कि किसी भी चीज़ का क्या करना, अब वो एविडेंस और चीज़ों को देख करके न्याय देने के लिए एक ऐसा व्यवस्था बनाना, तो इसको ज्यूरी बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन डी से हो जाएगा। ज्यूरी का मतलब होता है पंचायत या न्यायपीठ बोलते हैं, ठीक है। बार का मतलब क्या होता है, वकालत, ठीक है, बार काउंसिल वकालत। काउंसिल का मतलब परिषद होता है, एसोसिएशन का मतलब संगठन होता है। तो डियर स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको कुछ भी नहीं समझ आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।